विडियो दोस्तो स्वाकाता है पहुत ही प्यारी वीडियो में दोस्तों आज के ँपक्तर हम आपको बताई हैं अपने अपने नर्सरी में बहुत ही प्यारा एक बनाया है बठेकल घार्डन आप ध्र लाइस पर चेयं ।हаровывает की प्वर्टinin किस तरह से बना लगा को फूरत लगता है वीडियों हम आपको बताएंगे बट्रिकल ग्लयल बारे में ठीक है दोस्तों से यह हमारा पूरा बट्रिकल गाधanda है और दोस्तों यह देख सकते हूं ऑपने और मींटल पड़िया सकते हो वह सारे प्रमान टैंनन प्लांटों के बारे में आपको बताऊं तो यह सब इंडॉर वाले आइटम है आप इनको इंडॉर में शेमिशेड एरिया में इस बर्टिकल कार्टन का यूज कर सकते हो यह सबसे नीचे आपको प्लांट दिख रही है यह केंडोला लगा हुआ है और सबसे ऊपर जो आपको दिख रही है फूल वाली इस तो बहुत ही प्यारा लगता है यह आप देख सकते हो हमारा कि छोटा सब बर्टिकल गार्डन एक गेट पर हमने सजा के रखा बहुत फूफ्फूर लगता है बहुत ही प्यार होता है दोस्तों देख सकते हैं और इसका पूरा सामान भी मिल लागा आपको जो इसमें दिख रहे हैं गमले हैंना प्लांट्स और यह बर्मी कंपोस्ट की अंदर लगा जाता है तो आपको भर्मी कंपोस्ट खाद भी प्रोवाइट करा दी आएगी मिल जाएगी देख सकतों आप देखो कितना बड़ीया में लग रहे हैं हमारा बैटिकल गार्डन तो बहुत ही खुपसूरत लगता है दोस्तों यह आप इंडोर में दोनों जगा सकते हैं में सभी तरह प्लांट होते हैं कुछ प्लांट ऐसे होते हैं इनडों व्यश्क में जगा जाते हैं यह सतूअ सब्सक्राइब करें तो इस तरह से आप लगा सकते हैं बना सकते हैं इसमें किसी परकार का आपको कोई भी बड़ी अब शक्ता नहीं होती है परन्तु और आप बड़े इस तरह पर करेंगे तब इसमें पानी के लिए बहुत सारी विवस्ताइं की जाती है तो आपको करना हुआ तो दोस्तों इस तरह से आगर आप बनाना चाहते हैं बर्टिकल गार्डन अपने घरों में छोटे-छोटे फ्रेम में भी लगा सकते हो बड़े फ्रेम भी लगा सकते हो वहां कॉंटेट कर लेना प्रेम पाल नरसरी पे हम दोस्तों आपको प्रोवाइड करा देंगे सारा ही मट्रियल इसका बहुत ही खुपसरों लगता है बहुत ही प्यारा एटम है तो एक बार आके नरसरी पर विजट भी कर सकते हो किसी भी बनवाना हो तो हमें कॉंटेट कर लेना हो अपना नमबर डिस्क्रिप्शन में ड्रॉप कर देंगे आप आके ले सकते हो यह रख लगा अच्छी क्वाल्टी आद में तो बहुत अच्छे चल रहा है प्लांट कोई दिक्कत नहीं है अब रोस्तों जनवरी फरवरी का महिना है तो प्लांट की गोथ थोड़ी ही डाउन होती है पार अभी रोस्तों हो गार रेडी तो बहुत ही प्रयार लग रहे है तो